फिर दूसरी रील देख ली कि दोस्त लोग जो वो पुराने दोस्तों की आपस में बात चल गई तो उसे वो याद आ जाते, वो पुराने दिन, वो सुहाने दिन। दो प्रकार के जीवन थे, एक तो आसान, एक मुश्किल। आपने मुश्किल को चुना है, अब मुश्किल को चुना है तो आपकी जिम्मेदारियां भी बड़ी हैं। जीवन में दोनों चीज़ों में से आसान को चुनना बहुत आसान है। व्यक्तिगत जीवन में मैंने दो ही स्पीकर को ऐसा लगता है जो प्रभावित किए सबसे ज़्यादा। एक मुझे लगता है कुमार विश्वास, दूसरे लगते हैं बॉस। अब उसे लगता है अब बनेंगे आईआईटीएन। अरे भाई पिछले दो मिनट में चार बार अपना मन बदल चुके हो। इससे कई लोगों तो पूछ लो कि आप बनना क्या चाहते हो, तो वो कहते हैं डिपेंड करते हैं लास्ट रील कौन सी देखिए। गुड इवनिंग। सबसे पहले तो मैं ये जब यहाँ पर आए हुए स्टूडेंट को देखता हूँ तो मुझे लगता है कि कुछ समय पहले का जो विकास है वो उधर बैठा हुआ है, जो आज जो इधर बैठा हुआ है, आज इधर जो खड़े। तो जब भी आप लोगों को देखते हैं तो लगता है कि हम भी पहले इधर ही बैठते, तब दो लाइनें याद आती है कि लपक के जलते थे शरारे जैसे थे, लपक के जलते थे शरारे जैसे थे, नए नए थे तो हम भी तुम्हारे जैसे थे। मैं अपनी बात को जो है एक छोटी सी कहानी से शुरू करना चाहता हूँ। मैं एक लड़के को जानता हूँ जिसने दसवीं क्लास पास की, उसके बाद उसे नहीं पता था जीवन में आगे क्या करना है। सामान्यतः हम ऐसे ही होते हैं, हमें नहीं पता होता दसवीं के बाद हमें क्या करना है। तो उसे भी कोई बहुत ज़्यादा अपने जीवन के बारे में, आगे भविष्य के बारे में ज़्यादा पता नहीं था। उन्होंने अपने ताऊजी से पूछा कि क्या किया जाए, तो उन्होंने कहा कि आपको CLC में एडमिशन लेना चाहिए। SIKAR CLC के अंदर एडमिशन लिया, इलेवेंथ वहाँ पर की, ट्वेल्थ वहाँ पर की, और आईआईटी में सिलेक्शन हुआ पीछे की रैंक के साथ। और जितने भी बाकी जो लोग हमारे समाज के होते हैं उन्होंने उनको सजेशन दिया कि आप एक बार फिर से आईआईटी की तैयारी करो, आपका ट्वेल्थ के साथ में बारह हज़ार रैंक के साथ हुए, अगली बार और अच्छा करोगे। लेकिन उस लड़के को लग रहा था कि नहीं, अब शायद वो इस फील्ड के लिए उतना बना नहीं हुआ है, पर फिर भी मन में असमंजस था, करें तो करें क्या। फिर से ताऊजी का सहारा लिया, उन्होंने कहा एक बार बॉस से बात करके देखो। बॉस से बात की, बॉस ने कहा कि जैसे कि आप बॉस को कभी भी मिलोगे इतने पॉजिटिव रहते हैं, तो बॉस से बात की, बॉस ने कहा बच्चे तुम्हारा जो बेसिक्स हैं वो बहुत सही हैं, तुम चिंता मत करो, जिस भी फील्ड में जाओगे बढ़िया करोगे, और जो तुम्हारा मन हो उसके आगे का जो रास्ता अपने हिसाब से चुनो। उस लड़के ने सामान्य ग्रेजुएशन बीएससी से की और उसके बाद में सिविल सर्विस की तैयारी के अंदर चला गया। पहले ही अटेम्प्ट में उसका RAS में सिलेक्शन हुआ, यूपीएससी के तीन अटेम्प्ट में तीन इंटरव्यू दिए, और आज वो लड़का जो है वो पचास साठ हज़ार लड़कों को, लोगों को पढ़ा रहा है और उनके जो कैरियर है उसको मार्गदर्शित कर रहा है। वो लड़का कोई और नहीं, मुझे मान है कि वो मैं ही हूँ, विकास गुप्ता। आज के समय में RAS की सर्विस के अंदर हूँ और जो है युवाओं के साथ संवाद करना मुझे अच्छा भी लगता है और मैं तो CLC में पढ़ा हूँ, इसलिए मुझे मेरे लिए बड़ी गर्व की बात है कि मैं जहाँ से सुन के आगे बढ़ा हूँ, आज मुझे उस मंच पर बोलने का मौका मिल रहा है। हम जब भी लगता है हमें कि भाई जीवन में क्या कुछ करना चाहिए, तो कई बार हम अपने डिसीजन को लेकर बहुत रिजिड हो जाते हैं कि मुझे यही करना है, इसके अलावा हम कुछ दूसरी चीज़ें जो देखना बंद कर देते हैं। मुझे लगता है कि हमें अपने लाइफ के जो प्रिज्म है उसको थोड़ा सा ओपन रखना चाहिए। जैसे जिस तरीके से लाइफ आगे बढ़ाती है, बस अपने जो बेसिक्स हैं वो स्ट्रांग होने चाहिए, क्योंकि हमारे आज के समय में सफलता किसे कहते हैं, असफलता किसे कहते हैं मुझे नहीं पता, पर आज के समय में समाज सफलता के जो जो मानक बताता है, तो मुझे लगता है कि उन सारे मानकों को मुझे मुझे लोग कहते हैं कि आप सफल हो चुके हो। तो मुझे ये लगता है कि भाई आपको अपने जो बेसिक्स हैं सिर्फ वो स्ट्रॉन्ग रखने चाहिए, उसके बाद ज़िंदगी जहाँ लेके जाए हमें उसमें बिल्कुल भी हर्ज नहीं करना चाहिए, क्योंकि सफलताओं के मानक हमारे बदलते रहते हैं। कभी बचपन के अंदर कुछ होता है, युवा के अंदर कुछ होता है। जैसे कि एक दो लाइनें भी है आ, कि बचपन में खिलौना, जवानी में माशूका, बुढ़ापे में खुदा, सफलता के मानक हैं जुदा जुदा। तो हमें किस तरफ बढ़ना है, बस कुछ बेसिक्स अच्छे होने चाहिए। तो मैं उन कुछ बेसिक्स पे बात कर लेता हूँ। सबसे पहले, सबसे पहला बेसिक मुझे लगता है कि आप जो काम कर रहे हो उसके अंदर अपना हंड्रेड परसेंट दो, सौ प्रतिशत जो है आप अपना उसके अंदर दो। तैयारी कर रहे हो सौ प्रतिशत उसके अंदर दो। ऐसा नहीं हो कि हम अपना आधा टाइम जो वो सोशल मीडिया में लगा रहे हैं। आज के समय में मुझे लगता है युवाओं की सबसे बड़ी जो समस्या हो गई है सर, वो सोशल मीडिया एक बहुत बड़ी समस्या है। और उसके बाद ये रील कल्चर, इवन आज के समय में तो दिक्कत ये है कि हमें मनोरंजन करने के लिए तीन घंटे बैठना भी मुश्किल लगने लग गया है। हमारे लिए मनोरंजन साठ सेकंड का रील कल्चर, तीस सेकंड का रील कल्चर, और रील कल्चर इंस्टाग्राम की वजह से युवा जो है वो पढ़ाई से बहुत ज़्यादा इस तरीके से डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं और उनका मन लगातार बदलता रहता है। किसी चीज़ पर कंसंट्रेट कैसे कर पाओगे, फोकस कैसे कर पाओगे? आपने पिछले दो मिनट में पांच प्रकार की रील देखी है। सबसे पहले एक रील देख ली जिसमें अच्छा कोई खाना वगैरह पकाया जा रहा है, उस लड़के को लगता है कि आज तो पीजी में जाके खाना क्या बना होगा। फिर दूसरी रील देख ली कि दोस्त लोग जो वो पुराने दोस्तों की आपस में बात चल गई तो उसे वो याद आ जाते, वो पुराने दिन, वो सुहाने दिन, वो आशिकाने दिन, वो वैसे ही उस मोड में आ जाता है। फिर उसकी अगली जो रील देखता है कि मम्मी के हाथ का खाना, तो उसे घर याद आ जाता है। और फिर वो अगली रील देखता है कि कोई एक जज्बा कर दिखाने का जज्बा, अब उसे लगता है अब बनेंगे आईआईटीएन। अरे भाई पिछले दो मिनट में चार बार अपना मन बदल चुके हो। इससे कई लोगों तो पूछ लो कि आप बनना क्या चाहते हो, तो वो कहते हैं डिपेंड करते हैं लास्ट रील कौन सी देखी है।
तो सबसे पहला तो हमारे जीवन के अंदर होना चाहिए फोकस, और हम जो कर रहे हैं उसके अंदर हंड्रेड परसेंट देना। जो आप जिस तैयारी के अंदर लगे हो अपने जीवन का हंड्रेड परसेंट दे दो, और जिस दिन आप अपने हंड्रेड परसेंट दे दोगे तो आपको कभी भी किसी भी चीज़ का रिग्रेट नहीं होगा, दुख नहीं होगा। आज मैं अभी जब कभी भी अपने जीवन को पीछे मुड़ के देखता हूँ और मुझे लगता है कि मेरा आईआईटी के अंदर मैं क्यों नहीं गया, तो मुझे कभी दुख नहीं होता। क्यों? क्योंकि मैंने अपनी तरफ से सौ परसेंट दिया था। उसके बाद जैसा ईश्वर की मर्जी, जैसा जहाँ लेके जाना चाहिए, हम सफ़र के नहीं, हम तो जहाँ पर हवाओं का रुख हुआ उस उधर की तरफ जब वो चल दिए। दूसरी जो चीज़ मुझे लगती है कि आपने सबसे पहली बात तो बहुत अच्छा एक ऑप्शन, बहुत अच्छा एक जीवन चूज़ आपने किया है कि आपको एक ऐसा जीवन जीना है जिसमें संघर्ष होंगे, जिसमें मुश्किलें होंगी, लेकिन उसके रिवॉर्ड भी उतने ही बड़े हैं। सर ने तो बहुत अच्छी तरीके से इस चीज़ को समझाया कि दो प्रकार के जीवन हो सकते हैं। एक आसान जीवन जिसमें आप बहुत थोड़ा बहुत पढ़ के एक सामान्य ज़िंदगी गुजार सकते थे। दूसरा जिसमें आपको दो साल जो तप के मेहनत करनी है, और उसके बाद ये नहीं कि सिर्फ दो साल मेहनत करनी है, कॉलेज में भी खूब मेहनत करनी है, और उसके बाद आप अच्छे पदों पर जाएंगे। तो दो प्रकार के जीवन थे, एक तो आसान, एक मुश्किल। आपने मुश्किल को चुना है, अब मुश्किल को चुना है तो आपकी जिम्मेदारियां भी बड़ी हैं। जीवन में दोनों चीज़ों में से आसान को चुनना बहुत आसान है। एक सलमान खान का एक छोटा सा एक इंटरव्यू का क्लिप मुझे याद आती है। एक इंटरव्यूअर ने पूछ लिया कि सर आपको तो बहुत दिक्कत होती होगी ना कि आप तो कहीं पर रोड पर रुक भी नहीं सकते, आप तो सामान्य लोगों की तरह चाय भी नहीं पी सकते, सामान्य लोगों की तरह कहीं पर गोलगप्पे भी नहीं खा सकते, आपको तो पीछे के दरवाजे से जाना पड़ता होगा। सलमान खान ने कहा कि मुझे ये पीछे के दरवाजे से जाना पसंद है, कोई दिक्कत नहीं मुझे पीछे के दरवाजे से जाने में। यदि उसका नाम सलमान खान है, यदि उसके इतने बढ़िया चीज़ें यदि दूसरी मिली हुई है तो पीछे के दरवाजे से जाने में कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरीके से आपको यदि ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है तो आपको ज़्यादा मेहनत से कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, क्योंकि आपको रिवॉर्ड भी उतने ही बड़े मिलने वाले हैं। इसलिए बड़े रिवॉर्ड के लिए हमें ज़्यादा मेहनत, ज़्यादा अपनी तैयारी जो अच्छी करनी पड़ेगी। फिर कई बार ये आता है कि हम अपने जीवन के अंदर लगातार Motivation को बना के कैसे रख सकें। जैसे आज आप लोग यहाँ पर आए हो, आपको मुझे पक्का पता है, मुझे याद है कि आज से आठ साल पहले जो विजय ग्राउंड के अंदर मैं जिस तरीके से बैठता था और जब बॉस जिस तरीके से Motivation देते, मुझे लगता है कि मेरे व्यक्तिगत जीवन में मैंने दो ही स्पीकर को ऐसा लगता है जो प्रभावित किए सबसे ज़्यादा। एक मुझे लगता है कुमार विश्वास, दूसरे लगते हैं बॉस, जिनके Motivation से एक बार आप उनके Motivation में उनके सेमिनार के अंदर आओ तो आपका Motivation जो वो कोई सातवें आसमान पर होता है। तो आज आप सेमिनार में आए हो तो आप आज जाके बहुत पढ़ोगे, लेकिन इसको हम कंटिन्यू कैसे बना के रखें, ये बड़ा चैलेंज है। इस Motivation को कंटिन्यू बना के कैसे रखा जाए, तो इसका एक बहुत आसान सा तरीका माना जाता है कि यदि आप अपने Goal को अपने Emotion से जोड़ दो, यदि आप अपने Goal को अपने Emotion से जोड़ दो तो आपका ये Motivation जो वो लंबे समय तक बना रह सकता है। जैसे कि आप यदि कभी सोचो कि जब आप सफल हो जाओगे तो आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ये बड़ी बात नहीं है, आपके फैमिली के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा।
आप जब जिस दिन सेलेक्ट हो जाओगे तो आपके पिताजी की पाँच साल उम्र बढ़ जाएगी, उनका खून बढ़ जाएगा। तो आपके ऊपर जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है, उससे भी बड़ी बात क्या है, आपके परिवार पर क्या प्रभाव पड़ता है। और ये हमें बॉस ने बहुत अच्छे से समझाया, मुझे आज भी याद है विजय ग्राउंड के अंदर जब मोटिवेशन सेमिनार के अंदर गाना चलता था, अपने तो अपने होते हैं, और उसके साथ में जो हमें रोना आता था, मुझे नहीं याद, मुझे नहीं लगता कि कोई लड़का ऐसा होगा जो उस पर रोया नहीं होगा। तो उस पर जब रोना आता था और उसके साथ में एक नया जोश आता था कि नहीं, अपने को जीवन में कुछ करना है, तो वो एक बड़ी बात है। तो Motivation को बनाए रखना। और तीसरी चीज़ जो मुझे लगती है कि पॉजिटिव रहना। पॉजिटिव रहना जीवन के अंदर बहुत ज़रूरी है। आप देखो कि CLC Sikar ने वहाँ पर जो ग्राउंड बनाया उसका नाम ही विजय ग्राउंड है, उसका नाम ही विजय उत्सव है। उसी तरीके की पॉजिटिव चीज़ें कि हम जिस तैयारी के अंदर आए हैं हम अपनी तरफ से 100% देंगे, उसके बाद रिजल्ट जैसा भी रहे हम पूरे पॉजिटिव तरीके से अपने आसपास के लोग भी ऐसे रखें। और जो पेरेंट्स हैं उनसे मेरी खास तौर पर रिक्वेस्ट है कि आप जो है बच्चों पर बहुत ज़्यादा दबाव डालने की बजाय उन्हें पॉजिटिव रखने में मदद करें। आप अपने रूममेट भी ऐसे ढूंढें जो कि पॉजिटिव हो, सकारात्मक हो। कुछ लोगों का रवैया नेगेटिव होता है हर चीज़ के अंदर, पीजी में खाना अच्छा नहीं मिल रहा, सड़कें अच्छी नहीं है, ये अच्छा नहीं है, आज यहाँ पर पंखा नहीं है, कूलर नहीं है। तो ऐसे नेगेटिव लोगों से जितना ज़्यादा दूर रह सके उतना ही ज़्यादा जो अच्छा होगा। तो जीवन के अंदर पॉजिटिव रहने की अपनी आदत बना लो कि हमें हर चीज़ के अंदर कुछ ना कुछ सकारात्मक जो वो देखना है। बाकी तो सर ने पूरी किस तरीके से कोचिंग जो चलेगी और किस तरीके से सारे प्रोग्राम रहेंगे बहुत अच्छे तरीके से डिफाइन किया ही। सर मेरी तरफ से इतना ही था। बहुत बहुत धन्यवाद आपना, आपका जो मुझे इतना सम्मानित किया। Thank you, thank you सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।